हमारी चैनल GYAN VISHESH को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए।
नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर से एक नई और महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत सुंदर पौधे से अवगत करा रहा हूँ। ये जो आप पौधा देख रहे हैं ये रुद्र जटा है। इस पर अति सुंदर पुष्प लगते हैं, जिसकी सुंदरता के कारण घर के आंगन में और बाग बगीचों में लगाया जाता है। इसके फूल सभी को अपने ओर आकर्षित करते हैं। ये पौधा तीन से चार फीट तक ऊंचा और सीधा बढ़ता है और इसकी कई शाखाएं भी निकलती है। देखो, इस प्रकार का ये पौधा होता है और इसके पत्र अंडाकार और लंबे तथा बालाकार भी होते हैं। ये पाँच सेंटीमीटर चौड़े होते हैं। शुरुआती दौर में ये पत्ते हरे रंग के होते हैं और धीरे-धीरे ये पत्ते लाल रंग के होने लगते हैं। इस पौधे पर सुंदर मखमल के समान गुलाबी रंग के पुष्प लगते हैं जो चपटे होते हैं। इस सुंदर फूल को दूर से देखने पर मुर्गे की कलगी के समान नजर आता है, इसलिए कई लोग इसे मुर्गाकेस भी कहते हैं। कहीं-कहीं इसे लाल मुर्गा भी कहते हैं। इस सुंदर फूल वाले पौधे का संस्कृत नाम है रुद्रजटा, सिकली, सिका और बहिर्चूड़ा। अंग्रेजी नाम cockscomb, Quail grass और वैज्ञानिक नाम सीलोसिआ अर्जेन्टिआ है। दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर लाइक जरूर करें, क्योंकि लाइक करना बिल्कुल मुफ्त है। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं बिना टाइम गंवाए इसके बारे में विस्तार से। इस पौधे को हिंदी में लाल मुर्गा, मुर्गाकेस, जटाधारी और कोकन से पहचानते हैं। देश के अलग-अलग प्रांतों और भाषाओं में इसके अलग-अलग नाम है। इसके नामों की सूची डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी जाएगी। दोस्तों, आप इस सुंदर पौधे को किस नाम से जानते हैं ये कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों, इस सुंदर फूल वाले पौधे को अपने घर के आंगन में या गमले में जरूर लगाएं, इससे घर की सुंदरता बहुत बढ़ती है। हाँ, इस फूल में खुशबू नहीं होती। इसके अलावा इसकी दो और प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें पीले और नारंगी रंग के पुष्प लगते हैं। यह पौधा अपनी सुंदरता के साथ-साथ कई रोगों का निवारण भी करता है। इसके आयुर्वेद के गुणों की हम बात करें तो ये स्वाद में मधुर, कसेला, थोड़ा खट्टा, कड़वा और शीतल प्रकृति का होता है। ये पचने में हल्का होता है और कफ पित्त को मिटाता है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि इस पौधे का ज़्यादातर उपयोग वशीकरण में किया जाता है।
ये भूत बाधा और ग्रह बाधा के निवारण के लिए उपयोग में लिया जाता है। ये पौधा श्वास रोग में उपयोगी होता है, दस्त को मिटाता है और हृदय के लिए बहुत लाभकारी होता है। ये पेशाब की जलन और पेशाब की रुकावट दूर करता है। इसके पुष्प स्तंभनकारी होते हैं। ये खून को बहना बंद करते हैं तथा शरीर में किसी भी प्रकार के रक्तस्राव को मिटाता है। महिलाओं में होने वाली अधिक ब्लीडिंग तथा सफ़ेद पानी की समस्या को भी ये दूर करता है। इसके अलावा खूनी बवासीर में भी ये लाभकारी हो सकता है। दोस्तों, इसके फूलों में से सुंदर सूक्ष्म बीज निकलते हैं जो काले रंग के होते हैं। इसका गुणधर्म मूत्रल होता है। ये पेशाब की जलन और रुकावट को दूर करता है। इसका लगातार 10 दिनों तक प्रयोग करने से पथरी गलकर निकल जाती है। ये पौधा बहुत ठंडी प्रकृति का होता है। इसके ताजे पत्तों का रस निकालकर तीन से चार बूंदे और समान मात्रा में पानी मिलाकर नस्य देने से नक्सीर तुरंत बंद हो जाती है। ये पूरा पौधा हृदय के लिए बहुत हितकारी होता है। इस पूरे पौधे के पंचाग को लेकर साथ में अर्जुन की छाल उतनी ही मात्रा में लेकर क्वाथ बनाए या पानी में उबालकर चाय की तरह सेवन करें। इस प्रकार के प्रयोग से सीने में होने वाला दर्द तुरंत मिटता है तथा हृदय के लिए बहुत हितकारी होता है। इसके बीजों को पानी में उबालकर 10 से 15 मिली की मात्रा में रोजाना पीने से मूत्र की रुकावट मिटती है तथा पथरी में बहुत लाभ होता है। दोस्तों, ये पथरी को गलकर निकाल देता है। इसके लिए इस पौधे के मूल का चूर्ण बना लेना है और 500 मिलीग्राम की मात्रा में लेना है तथा चावलों के धोवन के साथ पीना है। कुछ दिन लगातार इसका सेवन करने से पथरी गलकर निकल जाती है। इसका पूरा फायदा लेने के लिए इस अवधि के दौरान सिर्फ दूध का ही सेवन करना है। इसके बीज भी बहुत लाभकारी होते हैं। इसके बीज 500 मिलीग्राम की मात्रा में लेकर शहद में मिलाकर खाने से सभी प्रकार की खांसी में फायदा होता है। इसके अलावा इस पूरे पौधे के पंचाग को 2 से 3 ग्राम की मात्रा में लेकर पीने से भी कास और खांसी मिटती है तथा श्वास में अधिक लाभ होता है। इस पौधे के पंचाग को 2 ग्राम की मात्रा में ले और साथ में उतना ही मकोई का पंचाग मिलाए और साथ में पुनर्वा मूल मिलाए। दोस्तों, पंचाग का मतलब होता है पूरे पौधे के पांचों अंग, यानी फूल, पत्ते, बीज, तना और जड़। अब इन सभी औषधियों को इकट्ठा करके पानी में उबालकर चाय की तरह पीने से यकृत की सूजन उतर जाती है। दोस्तों, ये पौधा काम शक्ति को भी बढ़ाता है। जिन लोगों की काम शक्ति मंद हो गई हो, ऐसे लोगों को इस मखमली के एक ग्राम चूर्ण में पाँच ग्राम मिश्री मिलाकर दूध के साथ पीना है। इस प्रयोग से काम शक्ति काफ़ी बढ़ जाती है। तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।